हेलो अस्सलाम वालेकुम। I hope आप सब ठीक होंगे और बहुत ही खुश होंगे। Welcome to another vlog. आज की वीडियो को मैं हॉस्पिटल से स्टार्ट कर रही हूँ। मरियम को काफ़ी दिन से वायरल इन्फेक्शन हुआ हुआ था, फ्लू था इसको, तो मैं इसको घर में ब्रूफन और रिजिक्स के ड्रॉप्स देती रही, लेकिन अब ये बैक्टीरियल में चेंज हो गया, तो मैंने सोचा कि अब इसकी एंटीबायोटिक स्टार्ट करवा ली जाए ताकि मसला ज़्यादा ख़राब ना हो। घर में स्टीम और इस तरह के मैं कर रही थी, काफ़ी बेहतर था इसको, फ़ीवर वगैरह नहीं हुआ, लेकिन अब काम जो है ना वो मेरे कंट्रोल से बाहर हो चुका था। तो जी मेडिसिन आ चुकी है और एंटीबायोटिक्स तो मस्ट हैं इन छोटे छोटे टिड्डों के लिए, क्योंकि इन्हें वैसे फ़र्क ही नहीं पड़ता, और एंटीबायोटिक भी डॉक्टर्स अब थर्ड जनरेशन दे रहे हैं। उसके बाद जी मैंने स्पीडें लगा दी, जल्दी जल्दी काम शुरू किया, क्योंकि मैं कुकिंग ही करने लगी थी कि हमें कॉल आ गई कि आपका टाइम आ चुका है डॉक्टर का, तो प्लीज़ जल्दी आ जाएं। तो फिर हम लोग फ़ौरन उधर गए। उसके बाद जी मेरी एक फ्रेंड है, वो जब मेरी वीडियो देखती हैं तो मुझे कॉल करके पूछती हैं कि तुम इतना थोड़ा सा खाना क्यों बनाती हो। जनाब हम लोग जॉइंट में रहते हैं लेकिन हूँ मैं अलग, तो फिर हम दो लोग हैं, तो मेन तो दो ही लोग हैं ना खाना खाने वाले, बच्चे तो इतना खाते नहीं हैं, तो फिर मैं थोड़ा सा ही बनाती। सना भाभी भी यहाँ नहीं है, वो छुट्टियों पे गई हुई हैं, तो बस फिर थोड़ी सी कुकिंग की। उसके बाद जी हम लोगों ने मंथली ग्रॉसरी जो किचन की थी वो हो चुकी है। ये वो वाली ग्रॉसरी है जो बच्चों ने मंथ में टू टाइम्स करनी होती है। से माशाल्लाह फॉर my काका, प्यारा सा काका है ये तो, मामा का सारा दिन घूमी घूमी करता है। अब इसने फुल कॉपी करना है, जो जो चीज़ मैं उठा रही हूँ, जो जो चीज़ मैं देख रही हूँ, इसने भी साथ साथ सेम वही देखनी भी है, उठानी भी है, मेरी मदद भी करनी है। और अगर हम इसको रोक रहे हैं तो इसने वहाँ पे वो स्यापा डालना है कि बस जी रोना धोना शुरू हो जाना है। ये देखें जी कितनी हेल्प हो रही है हमारी कि मैं आपकी सारी मदद कर देती हूँ चीज़ें उठाने में और फिर घर आके खाने में। और ये जी यहाँ पे हम घर पहुँच चुके हैं। मैं इस मरियम के बाबा को सिर्फ ये कह के लेके गई थी कि बस मुझे कोकोमो और बच्चों के लिए बिस्किट्स और स्लंटीज़ चाहिए, और मैं पता नहीं क्या क्या कुछ उठा के ले आई हूँ। चलें कोई बात नहीं, इस तरह तो फिर होता ही है, जब शॉपिंग पे चले जाएँ तो फिर ख़र्चा तो होता ही है। यहाँ पे जी कुछ मुझे सस्ते तरीन साबुन नज़र आया, मैंने फटाफट से उठा लिया क्योंकि हमें किचन में वॉशरूम में इस तरह ज़रूरत तो होती है, तो बस फिर मैंने ये उठा लिया, ज़रा इकनॉमिकल प्राइस में थे। उसके बाद मुझे कुछ अपनी पर्सनल चीज़ें चाहिए थी, ब्रश वगैरह इस तरह की चीज़ें जब मैं खुद मार्केट जाती हूँ तब ख़रीद के लाती हूँ। और उसके बाद फिर ये बच्चों की छोटी छोटी चीज़ें ताकि इनके सामने रख दें, ये सुकून से बैठे इसको ना चुगते रहें तो माओ की ज़िंदगी में सुकून है, वरना ये पीछे पीछे री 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 कि हमें उठा लो बस और कोई काम ना करो। अच्छा मुझे याद आया कि मरियम की मेडिसिन के साथ सिरिंज भी थी। अब मेरी फ्रेंड्स ने मुझे पूछना कि ये तुमने क्या करनी थी, तो मरियम कोई स्पेशल केस है, ये चम्मच से दवाई नहीं पीती, तो इसको मैं हमेशा डॉक्टर से एम एल में दवाई लिखवाती हूँ कि three M L, five M L या सी सी में लिखवा के फिर सिरिंज के साथ इसको देती हूँ, वरना ये बच्ची दवाई नहीं पीती।
ये लास्ट मंथ जब मैं गई तो कॉफ़ी की प्राइसेस आसमान से बातें कर रही थी, तो अब यहाँ पे एक स्टोर है, वहाँ पे ये कुछ डिस्काउंट में थी, पता नहीं क्या उनका प्रमोशन का डिस्काउंट था या क्या था, बहरहाल ये मुझे सिक्स टू सेवन हंड्रेड में मिल गई है। लास्ट मंथ जब मैं गई थी तो ये ट्वेल्व हंड्रेड में थी, तो मैं छोड़ के आ गई थी। मैंने कहा बस मुझे कॉफ़ी पीने का शौक़ रहा ही नहीं है, ना ही मैंने पीनी है। तो आज मुझे नज़र आई और इसके ऊपर सुपर डिस्काउंट का वो लगा भी हुआ था, तो मैंने फिर उठाई और ले ली। कॉफ़ी पे वो लगा हुआ मीन्स कॉफ़ी पे टैग लगा हुआ था सुपर डिस्काउंट का। पता नहीं वॉइस ओवर करते हुए मुझे क्या हो जाता है, लफ्ज़ आगे पीछे मैंने लाजमी बोलने होते हैं। अच्छा जी, लेने में कोकोमो और स्लंटीज ही गई थी, पता नहीं ये सब कुछ कैसे ख़रीद लाई हूँ, क्या हो गया था वहाँ जाके मुझे मुझे समझ नहीं आई। बहुत कुछ ख़रीदा गया है आज। और यहाँ पे जी ये कस्टर्ड लाई हूँ मैं मरियम के लिए। होते तो आर्टिफिशियल फ्लेवर यहाँ चलें, पता तो चलेगा ना स्ट्रॉबेरी है, बनाना है और मैंगो है, इस तरह करके इसको डिफरेंट डेज़ में डिफरेंट बना देती होती हूँ ताकि कुछ खा भी ले, कुछ टेस्ट बड्स भी इसके फ्लेवर्स को पहचानना शुरू कर दें। जी शॉपिंग करके लाकर उसको सेट करते हुए, अपने बच्चे की चीज़ ख़रीद कर लाकर उसको सेट करते हुए एक जो ज़हनी सुकून फ़ील हो रहा होता है वो ख़वातीन के अलावा कोई फ़ील नहीं कर सकता। शायद फादर्स भी करते हों, लेकिन जब ख़वातीन अपने बच्चे का पता है कि जी अब उसकी ये चीज़ें लाइन अप हो गई हैं, दिन में उसने ये ये खाना है, ये पे जी मैं सब खोल खोल के रख लूँगी ताकि जैसे जैसे ये मांगते जाएँ वैसे वैसे मैं इनको देती जाऊँ, इनको इंतज़ार ना करना पड़े। ये जो हम पे हुकूमत कर रहे हैं छोटे छोटे टिड्डे से, इनको किसी चीज़ का इंतज़ार ना करना पड़े, इनको जैसे मुंह से निकालें वैसे ही पेश हो जाए। तो यहाँ पे मैं सारी चीज़ें खोल कर इनको एक शॉपर में डाल लूँगी और अब फिर इनकी मर्ज़ी पे है, मोहित की, ईमान की और मरियम की, कि इन्होंने क्या खाना है, किस तरह खाना है और किस वक्त खाना है, ये भी इनकी अपनी मर्ज़ी है। ओके जी, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। आज के लिए सिर्फ इतना ही, इसके बाद जी अब खाना शाना बनाते हैं और नेक्स्ट सोचते हैं कि किस टॉपिक पे वीडियो बनाई जाए। ये चीज़ सारी चीज़ें मैं सेट कर दूँगी और इंशाल्लाह मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।